नमस्कार दोस्तों, हम लोग जो है सामान्य हिंदी का अध्ययन कर रहे थे और सामान्य हिंदी के अंतर्गत हम लोगों ने वर्णमाला और वर्णों का उच्चारण स्थान दो चैप्टर पूरा कर लिया है। और ये तीसरा चैप्टर जो हम लोग पढ़ेंगे कि कौन से वर्ण अघोष हैं, कौन से वर्ण सघोष हैं, या फिर किस वर्ण को अल्पप्राण कहा जाता है और किस वर्ण को महाप्राण कहा जाता है। यहाँ से एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन आते हैं कि जैसे चार ऑप्शन दे देता है और पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण अल्पप्राण है या निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण सघोष है। तो इस प्रकार के जो है क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो इसको देख लेते हैं कि कौन सा वर्ण अघोष है और कौन सा वर्ण सघोष है। तो सबसे पहले अगर आपने पिछला दोनों वीडियो नहीं देखा है वर्णमाला और उनका उच्चारण स्थान, तो जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से देख लीजिए, या यहाँ ऊपर आई बटन पे जो है क्लिक करके उसको देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं अघोष और सघोष दो प्रकार। सबसे पहले देखते हैं अघोष किसे कहते हैं। जिन वर्णों को बोलते समय, जो वर्ण का उच्चारण करते समय, बोलते समय जो अंदर से फेफड़ों से निकलने वाली हवा है, जिसे हम लोग प्राणवायु कहते हैं, हवा जो है स्वर तंत्रियों स्वर तंत्रियों को रगड़ कर नहीं निकलती, यानी बिना घर्षण के ही जो है हवा निकलती है। इस प्रकार के वर्णों का जो उच्चारण होता है उसे हम लोग अघोष वर्ण करते कहते हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो स्वर तंत्रियाँ हैं उनसे उनमें घर्षण नहीं हो रहा है, उनमें कंपन नहीं हो रहा है, उन वर्णों को क्या कहेंगे, अघोष वर्ण। और ये वर्ण कौन कौन से होते हैं, वर्गों का पहला और दूसरा वर्ण। वर्गों का जो हम यहाँ पे बताए थे पांच वर्ग हैं, पांच वर्ग में ये पहला वर्ण है, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, पांच वर्ण हैं इस प्रकार से, ये, ये और ये। ये जो है पहला वर्ण हो गया सभी वर्गों का, ये का, चा वर्ग का पहला चा, टा वर्ग का पहला टा, ता वर्ग का पहला ता, पा वर्ग का पा, ये सभी पहले वर्ण हैं और ये सभी दूसरे वर्ण हैं, ये सभी तीसरे वर्ण हैं, ये चौथे और ये पांचवें वर्ण हैं। तो अघोष हमने कहा कि जो अंदर से निकलने वाली वायु है, अंदर से निकलने वाली वायु है वो स्वर तंत्रिकाओं को बिना घर्षण के निकलती है, बिना कंपन के निकलती है, उसे हम अघोष वर्ण कहते हैं। और अघोष वर्ण की यहाँ तो अघोष वर्ण, अघोष वर्ण के जो है परिभाषा अगर कहीं आपको डिस्क्रिप्टिव में भी लिखने के लिए आती है तो हम यहाँ पे ये दिखा रहे हैं, इसको जो है आप लोग लिख लीजिए अघोष वर्ण। और अघोष वर्ण हमने बताया कि वर्गों के पहले और दूसरे, यानी कि जो प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा क्या होगा, वर्गों का पहला और दूसरा वर्ण। अघोष के अंतर्गत किस किस वर्ण को रखा गया है? जैसे का, खा, इधर चा, छा, टा, ठा, ता, था, पा, फा। यहाँ लिख लेते हैं का, खा, चा, छा, टा, ठा, ता, था और पा, फा। ये हो गया वर्गों का पहला और दूसरा वर्ण, या फिर ट्रिक के रूप में याद रखिए बारह, वन टू बारह, इसको याद रखिए। वर्गों का पहला जो है अघोष है। इसके अलावा जो है जो हमने यहाँ बताया था ऊष्म व्यंजन, ऊष्म व्यंजन है सा, सा, सा और हा। तो ऊष्म व्यंजन का ये तीनों जो सा है ये, और कौन कौन से हैं वर्गों के पहले दूसरे के अलावा प्लस में सा, जिसे हम लोग तालव्य सा, मूर्धन्य सा और दंत सा। ये वर्गों का पहला और दूसरा वर्ण और इसके साथ साथ जो है ऊष्म व्यंजन का तीनों सा, ये अघोष के अंतर्गत आता है। बाकी जो बचे हुए वर्ण हैं ये सघोष। अगर सघोष की परिभाषा देखें तो यहाँ देखिए ये आपको दिख रहा है कि जिन वर्णों को बोलते समय फेफड़ों से निकलने वाली हवा स्वर तंत्रिकाओं को रगड़ कर निकलती है, यानी घर्षण करके निकलती है, उसे सघोष वर्ण कहते हैं। अब सघोष वर्णों में क्या होगा, वर्गों का, वर्गों का मतलब, वर्गों का मतलब यही जो वर्गीय व्यंजन है, इनको वर्गीय व्यंजन बोला जाता है। वर्गों का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण। पहला दूसरा अघोष में आ गया था, बाकी जो तीन बचे थे ये गा, घ, अंगा, ये तीनों जो है क्या हो जाएंगे, सघोष वर्ण हो जाएंगे, सघोष वर्ण। इसके अलावा अंतस्थ व्यंजन, जैसे हमने वर्गों का बता दिया ना, ये वर्गों का सब हो जाएगा, चा, झा, या, ड़ा, ढा, ना, दा, धा, ना, बा, भा, मा। ये जो है तीनों, जो यहाँ पे तीन चार पाँच लिखा है, तो यहाँ हम लिख सकते हैं अघोष, ये अघोष हो गया यहाँ तक, और इधर से ये सघोष हो गया, यानी तीन चार पाँच सघोष में आ गया। और जो है इसके अलावा अंतस्थ व्यंजन पूरा, अंतस्थ व्यंजन कौन कौन से हैं, अंतस्थ व्यंजन पूरा मतलब चार हैं। कौन कौन से? या, वा, रा और या, वा, रा, ला। अंतस्थ व्यंजन हो गया पूरा। सघोष में वर्गों का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण, उसके अलावा अंतस्थ व्यंजन और प्लस में प्लस प्लस लगाते जाएंगे कि और कौन कौन से हैं। ये जो हमने ऊष्म व्यंजन से तीनों सा लिख दिया था तो यहाँ हा बचा था, ये हा, हा, हा भी आ गया सघोष में। और इसके अलावा सभी स्वर, सभी स्वर जो हैं हिंदी में कितने हैं? ग्यारह। सभी ग्यारह स्वर हा, अंतस्थ व्यंजन और वर्गों का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण, ये सघोष में आ गया। अघोष में हम देखेंगे तो केवल बारह याद कर लीजिए, बारह यानी वन टू, वर्गों का पहला दूसरा और ऊष्म व्यंजन के तीनों सा, ये तालव्य सा, मूर्धन्य सा और दंत सा, ये जो है अघोष में आते हैं। और सघोष में जो है वर्गों का तीसरा, चौथा, पांचवा, इसके अलावा अंतस्थ व्यंजन, फिर उसके बाद हा और जो सभी स्वर हैं ये सभी सघोष की श्रेणी में आते हैं। अब इसके अलावा हम लोग देख लेते हैं कौन से वर्ण अल्पप्राण है या फिर कौन से वर्ण महाप्राण है। अब चलिए देख लेते हैं अल्पप्राण और महाप्राण के बारे में। अल्पप्राण क्या है कि जिन व्यंजनों का उच्चारण करने में कम प्राणवायु की आवश्यकता होती है। प्राणवायु का मतलब कि जो अंदर से उच्चारण करने पर निकलने वाली हवा है, वायु है, उसे क्या बोलते हैं? प्राणवायु। तो जिन व्यंजनों के उच्चारण में कम प्राणवायु की आवश्यकता होती है उसे हम लोग अल्पप्राण कहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जिन व्यंजनों के उच्चारण में कम प्राणवायु की आवश्यकता होती है उन सभी वर्णों को अल्पप्राण कहा जाता है। और जिन व्यंजनों के उच्चारण में अधिक प्राणवायु की आवश्यकता होती है उसे महाप्राण कहते हैं। तो अल्पप्राण में देखेंगे कि कौन-कौन से वर्ण अल्पप्राण के अंतर्गत आते हैं। तो सबसे पहले वर्गों का पहला, तीसरा और पांचवा, यहाँ लिखेंगे वर्गों का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण। इनको जैसे आप बोलेंगे अल्पप्राण में कम वायु, कम प्राणवायु की आवश्यकता होती है, मतलब अल्प प्राणवायु की आवश्यकता होती है। जैसे बोले का, और फिर उसके बाद आप बोले खा, खा बोलने में ज़्यादा वायु निकल रही है इसलिए वो महाप्राण है, और का जल्दी से बोल लेते हैं, कम प्राणवायु की आवश्यकता होती है इसलिए अल्पप्राण है। यानी वर्गों का पहला यानी कि का, गा और अंगा, ये जो वर्गों के पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण है जिनको हमने गोला कर दिया है, ये अल्पप्राण के अंतर्गत आएंगे। उसके बाद अल्पप्राण में दूसरे जो आते हैं सभी स्वर, सभी स्वर। इसको याद करने के लिए यहाँ देखिए, जैसे आ, अल्प प्राण में पहला शब्द आ आ रहा है और आ क्या है, स्वर है। तो आ अगर स्वर है तो यहाँ पे सभी स्वर इसी के अंतर्गत आएंगे, यानी जो स्वर हैं ग्यारह, ये सभी स्वर अल्प प्राण के अंतर्गत आते हैं। और याद करने के लिए कि कंफ्यूजन ना हो कि अल्प प्राण है कि महाप्राण है, तो आ जो है अल्प प्राण का पहला अक्षर आ है, तो आ जबकि स्वर है तो सभी स्वर अल्प प्राण के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद अगला जो आता है, जितने अंतस्थ व्यंजन हैं, ये अंतस्थ व्यंजन या वा रा ला, इसे अर्धस्वर भी कहा जाता है अंतस्थ व्यंजन को। तो अंतस्थ व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन कौन कौन से हैं? या वा रा ला, ये सभी अल्प प्राण के अंतर्गत आते हैं। कौन कौन से हो गए? वर्गों का पहला, तीसरा, पांचवा वर्ण, उसके अलावा सभी स्वर, उसके बाद जो है जो अंतस्थ व्यंजन है इनको अल्प प्राण के अंतर्गत रखा गया है। अब आगे देखते हैं महाप्राण। महाप्राण में जैसे हमने कहा वर्गों का पहला, तीसरा, पांचवा वर्ण अल्प प्राण हो गया, तो महाप्राण में क्या हो जाएगा? वर्गों का शेष क्या बचा? दूसरा और चौथा वर्ण। पहला, तीसरा, पांचवा तो अल्प प्राण में आ गया था, तो महाप्राण में क्या जाएगा? दूसरा और चौथा वर्ण, जो ये बॉक्स हम बना रहे हैं, दूसरा और चौथा वर्ण, यानी खा, घा, छा, झा, टा, ढा, था, धा, फा, भा, ये सब किस में जाएगा? महाप्राण में। और इसके अलावा ऊष्म व्यंजन, ऊष्म व्यंजन, ऊष्म व्यंजन कौन कौन से हैं? ये हमने लिखा है तालव्य सा, मूर्धन्य सा, दंत सा और हा। तालव्य सा, मूर्धन्य सा, दंत सा और हा, इनके उच्चारण स्थान के आधार पर इनका नाम है। तालु से बोला जाता है, मूर्धा से और दंत से, और ये हा, ये किस में जाएगा? महाप्राण में। तो एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, जैसे चार ऑप्शन दे दिया कि जो है या, वा, रा, और यहाँ से दे दिया सा, निम्नलिखित में से कौन सा महाप्राण वर्ण है। तो आपको अगर ये चार्ट याद है तो आप आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत छोटा सा है, थोड़ा सा ध्यान दीजिए और इसको अपने एक कॉपी पे जो है चार्ट बना लीजिए, वहाँ से ये आपको आसानी से याद हो जाएगा।